हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड अस्टॉलाजी वीडियो चैनल पे आपका स्वागत है तो आज हम अनैल्सिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो आज यूजल शुरू करूँगा फिंगर्स के अनैल्सिस से उसके बाद चैक करेंगे फिंगर्स की सैटिंग को और सबसे लास्ट में हम चैक करेंगे लाइन्स को इस तरह से पूरे हैंड का जो अनैल्सिस हम कंप्लीट करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं सा काफ़ी स्क्वाइरश नजर आ रही है और फिंगर्स भी काफ़ी ठिक नजर आ रही है और अगर जेखें तो आप सारे किस सारे फैलन्जिस जो हैं तिक हैं अच्छी एनर्ची और स्टामना इनके अंदर रहने वाला है और इनके सार्थ आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी सारी सीधी और खड़ी रिखाएं आपको इनकी fingers के ओपर नजर आ रही होंगी जैसे कि आपको draw करके दिखाना चाहूंगा कुछ इस तरह की रिखाएं जो सीधी खड़ी रिखाएं हैं इनकी fingers के phalanges के ओपर बहुत हलकी रिखाएं लेकर काफी सारी रिखाएं दिखाएं दे रही हैं जिसकी वजह से काफी friendly nature रहती है व्यक्ति की और अगर fingers की बात की जाए तो यहाँ पर short sized fingers हैं बहुत ज़्यादा में नहीं है fingers जिसकी वजह से थोड़ी सी जल्दबाज nature भी व्यक्ति की रहती है कोई भी काम शुरू करने से पहले बहुत ज्यादा सोच विचार नहीं करते ऐसे लोग और जल्दबाजी में काम शुरू कर देते हैं और कई बार उसकी वजह से इनको नुक्सान भी अठाना पड़ता है तो जैसे यहाँ पर देख सकते हैं जो इनकी fingers है उसमें यहाँ पर Apollo finger की length ज्यादा है थोड़ा सा अगर compare करें यहाँ ब्रसपती finger से तो Apollo qualities थोड़ी ज्यादा रहेंगी और ब्रसपती की qualities कुछ कम होने के यहाँ पर chances है क्योंकि थोड़ी सी short है finger और जो इनकी saturn finger है saturn finger की length यहाँ पर काफी strong है काफी अच्छी है जो इनकी महनती nature को यहाँ पर show करती है mercury finger की बात की जाए तो अब यहाँ पर देख सकते है mercury finger की जो length है यहाँ पर first falange को भी cross कर रही है Apollo finger की तो काफी अच्छी communication skills रहते हैं और यहाँ पर calculation करने की शमता भी काफी अच्छी होती है व्यक्ति की जिनकी mercury finger की length अच्छी हो आगे चेक करते हैं यहाँ पर इनके जो mounts हैं वो किस तरह से set हैं इनके हाथ में तो जैसे अगर मैं यहाँ पर draw करता हूं तो आपको नजर आएगा कि जो mounts की setting है वो किस तरह से हैं यहाँ आप आप देख सकते हैं कुछ इस तरह कि अगर एक हम line draw करते हैं तो बनकर सामने आ रही है जिसमें यहाँ पर कोई भी mount मुझे low set होता हो नजर नहीं आ रहा है लगबग सारे के सारे जो mount है यहाँ पर अच्छी setting में हैं और 1v1 हो मगर चेक करें एक-एक mount को तो सबसे पहले मैं यहाँ पर चेक करना चाहूंगा ब कि इस ब्रसपती Mount यहाँ पर जो ट्रायरीडल है ब्रसपती मौंट का बिलकुल सेंटर में मनता हो दिखाई दे रहा है अब देख सकते हैं यहाँ पर आपको draw करके दिखाना चाहूंगा यहां पर जो बारीक लाइनों से बनने वाला तरी कौन होता है वो कुछ इस जगहा पर बनता हो नदर आ रहा है जिसकी वज़े से ब्रस्पती मौँट काफी प्रामिनेंट हो रहा है बिल्कुल सेंटर में सेंटर पॉइंट उसकों कह सकते हैं अगर किसी भी माउंट का जो ट्राइरेडल है अपैक्स है बिल्कुल सेंटर में बनता हो तो उस माउंट की जो खुबी हैं और भी बढ़ जाती है यहाँ पर माउंट मुझे काफी अच्छा दिखाई दे रहा है और यहाँ पर कुछ इस तरह की लाइन्स का होना व्यक्ति को सेंप्थाटिक तो बनाता ही है साथी साथ मल्टिपल सोर्सिस होते हैं इंकम के जिनके हाथ पे इस तरह की आड़ी रिखाएं ब्रस्पती माउंट के उपर हूँ आगे चेक करते हैं शनी मांट को तो यहाँ पर देख सकते हैं शनी मांट जो है यहाँ पर थोड़ा सा दबबह हुआ दिखाई दे रहा है बहुत ज़यादा उब्रा हुआ साटन नहीं है लेकिन शनी की जो रेखा है वो काफी अच्छी है यहां पर स्ट्रॉंग सैटरन लाइन यहां नीचे से चलती हुई और उसके साथ ही कुछ खड़ी रिखाएं यहां पर जिसको हम असिस्टेंट लाइन्स भी कहते हैं शनी माउंट के ओपर नजर आ रही हैं जो यहां पर इस चीज़ की और भी पुश्टी करते हैं कि मल्टिपल सोर्सिस आफ इंकम इनकी लाइफ में रहने वाले हैं और जिसकी वज़ए से इंकम जो है इनकी काफी अच्छी रहेगी आगे चेक करते हैं यहांपर सोर्यमाउंट को सोर्यमाउंट मुझे यहांपर ज्यादा उभरा हुआ नजर नहीं आ रहा और सोर्यमाउंट के उपर दो रिखाएं हैं खड़ी हुई जिनको हम अगर एक लाइन हो यहांपर तो ज़्यादा अच्छा माना जाता है इस तरह की दो रिखाए हैं तो लगबग दो तरहां की इनके अंदर artistic qualities रहे सकती हैं जिनको चूज कर पाना थोड़ा सा confusing हो जाता है व्यक्ति के लिए अगर एक line हो सीधी सूर्य मौंट के ओपर तो एक ही ऐसी artistic quality होती है व्यक्ति के अंदर जिसकी वज़ाए से वह है पूरी सूर्य मौंट मुझे weak होता हुआ नजर आ रहा है mercury मौंट की बात करें तो mercury मौंट यहां पर काफी अच्छा और उभरा हुआ है prominent mount मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है और सीधी दो खड़ी रिखाएं है mercury mount के उपर जितनी ज्यादा खड़ी रिखाएं हो उतना ही इसको अच्छा माना जाता है तो यहाँ पर mercury mount prominent है काफी beneficial इस mount को मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ business करने की किशमता व्यक्ति के अंदर रहती है जिनका mercury mount उबरा हुआ हो खड़ी रिखाएं हो इसके उपर और साथी साथ mercury finger की length भी अच्छी हो तो ऐसे व्यक्ति काफी ज़्यादा हुशार होते है business में काफी cleverness होती है और अपनी इसी cleverness की वज़ए से काफी त्रक की भी कर पाते हैं आगे देखते हैं major lines को तो यहां पर अब देखते हैं बहुतीine lines है उनके हाथ में और सबसे पहले तो यहां पर heart line की बात कर लेते हैं यहां पर अपर आप देख सकते हैं hara het line जो है यहां पर मिल्कुल सीधी चलती हुई ब्रस्पति माउंड तक पहुंचती है कुछ इस तरह की हार्ट लाइन यहाँ पर और ब्रस्पति माउंड तक किसी भी हार्ट लाइन का पहुंचना यहाँ पर बहुत अच्छा संकेत है ऐसे विक्ति जिनके ब्रस्पति माउंड तक हार्ट की लाइन पहुंचती हो काफी आद जो आदर्श्वादी नेचर है, honesty and loyalty भी इनके अंदर काफी ज्यादा रहेगी, कुछ ऐसी lines हैं, जो नीचे की तरफ लाइन से चलती हैं, दिखाई दे रही हैं इनके हाथ में, यह से यह है जो line जिनके में बात कर रहा हूँ, अब देख सकते हैं, आसी दो से तीन lines हैं, जिसकी वज़य से व्यक्ति को emotional setbacks भी life में मिलते हैं, otherwise कोई भी major problem मुझे heart की line में नजर नहीं आ रही, बहुत ही clear line है, किसी तरह की कोई health issue यहां heart से related नजर नहीं आ रहा, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी mind की line को, तो यहां पर आप देख सकते हैं, mind की line भी heart line की तरह ही बहुत ही fine है, और काफी clear mind की line और यहां पर अगर देखा जाए, तो यह बहुत छोटी age से ही independent हो गए होंगे, लगबग 17 और 18 के आसपास की age से ही independently, इन्होंने कोई ना कोई काम करना शुरू कर दिया होगा, कुछ इस तरह की यहां पर जो lines है, इस तरह की indication यहां मुझे दे रही है, क्योंकि आप देख सकते हैं इस तरह की जो line अप बनती हुई, यहां तक लगबग इस area तक जो lines ने जुड़ कर चल रही है, यहां तक का जो area है, जो यहां पर 17 और 18 के असपास की age को show करता है, और उसके बाद का जो आगे का area है, वहां से यह line बिल्कुल independent होकर, बिल्कुल सीधा चल रही है, जो बहुत ही sharp mind को show करती है, और business के लिए तो sharp mind होना भी चाहिए, क्योंकि इस तरह की mind की line है, व्यक्ति को बहुत ही कामयाब बनाती है, और यहां पर अगर आप देखें, इनके हाथ में जो इनकी line of fate है, वो भी यहां पर moon नेरे की तरफ से चलती हूँ, दिखाई दे रही है, आपको दिखाना चाहूँ को draw करके, तो कुछ इस तरह की इनकी जो fate की line है, यहां से चलती हुई, और लगबग Saturn mount तक पहुँचती हूँ, इस तरह की line का होना show करता है, कि व्यक्ति को बहारी sport काफी अच्छी मिलती है, बहारी sport के साथ साथ in-laws की तरफ से भी sport मिलती है, और spouse की तरफ से भी काफी sport life में रहती है, क्योंकि moon का जो area है, यह हम बहारी लोगों के लिए जाना जाता है, जैसे Venus का area अपनी family के लिए जाना जाता है, उसी तरह से moon का area हमारे clients हो गए, यह foreign related people हो गए, यह कोई भी बहारी लोग जो हमारी family के साथ, बच्पन से भी हमारे साथ जुड़े हो नहीं होते, उनके लिए माना जाता है, इसलिए spouse और in-laws को भी यहां से चक्किया जाता है, तो यहां पर इनके हाथ में काफी अच्छी sport मुझे नजर आ रही है, family की तरफ से, spouse की तरफ से, spouse की तरफ से, और साथ साथ अगर आप ध्यान से देखे तो आपको यहां पर money triangle बनता हो नजर आएगा, कुछ इस तरह की hulky line है, जो यहां पर mercury रेखा जिसकों कहते हैं, और बाकी की दुनों लाइन बहुत fine हैं, बहुत ही clear है, जो इनके हाथ में mind की line और fate की line काफी clear है, लेकिन mercury line थोड़ी weak है, लेकिन complete money triangle की formation कर रही है, जिसकी वज़े से light में पैसा इकठा करना इनके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, आपको थोड़ा close up में दिखाना चाहूँगा, यहां पर आपको नजर आएगी hulky mercury line जो बहुत ज़्यादा deep नहीं है, लेकिन फिर भी जो formation है money triangle की इसकी वज़े से complete होती हूँ नजर आ रही है, यहां पर जो इनके आद में mercury line आप देख सकते हैं, और उसके बाद अगर देखा जाए, तो कुछ दो ऐसी रहू रिखाएं हैं जो इनको थोड़ी problem देती हूँ नजर आ रही हैं, यहां से लेकर मैं आपको थोड़ा से size decrease करके दिखाना चाहूँगा यहां पर, अब आपको clearly नजर आ रहा होगा, इनकी जो heart की line है और life line को touch करती हूई, पहली रहू रेका यहां पर नजर आ रही हैं जो लगबग 35 और 36 के आसपास की age में इनको थोड़ी problem दे सकती हैं, और यह problem health related और finances से related रह सकती हैं, और उसके बाद जो एक और line है, जो यहां पर नजर आ रही है कुछ इस तरह की, तो यह है दो lines जो हैं लगबग इनको loss में डालने वाली हैं, जो पहली है लगबग 35 के round की age में है और जो दूसरी line है, यह 45 के आसपास की age में है, इन ages में थोड़ी सी दिक्कत का इनको सामना करना पड़ सकता है, overall और कोई भी major problem इनके हाग की line से नजर नहीं आ रही, और यहां पर आप देख सकते हैं, हलकी छोटी रिखाएं जो family जो health related issues इनको दे सकती है, यहां पर life line के ओपर हलकी छोटी stress lines हैं, जो इनको कुछ नकुछ health related issues देती रही होंगी, और अगर आप यहां पर देखें तो overall काफी अच्छी इनकी life की line है, काफी लंबी life यहां पर मैं देख पा रहा हूँ, और life की line जो है, वह बाहर की तरफ रुक कर रही है, जो एक बहुत अच्छा योग बनाती है, जिसको हम फॉरण जाने का योग भी कहते हैं, तो यहां पर काफी अच्छे संकेत मिल रहे हैं, कि यहां विदेश जा सकते हैं, और काफी लंबा समय वहां पर stay कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर दिखाना चाहूँगा, लाइफ की लाइफ की लाइन से निकल कर, बाहर केत्यों की तरफ इस तरह का जो ब्राँच का जाना विदेश यात्रा की लिए एक तरा से यहां इंडिकेशन देता है और साथी साथ लॉँंग स्टे की बात भी यहां सर देखी जाते हैं, कुछ इस तरह की लाइन का केतो एरिया के ऊपर बाहर की तरफ निकलना और यहां पर फिश जैसा एक सिंबल बना यहां पर जैसे कुछ ऐसा सिंबल बनता है जिसको हम मच का सिंबल भी कहते हैं तो यहां पर काफी स्ट्रॉंग चिन इनके हाद में बनता हो नजर आ रहा है जो अचानक धनलाब तो व्यक्ति को देता ही है साथी साथ foreign travel और foreign में long stay के chances को भी बढ़ाता है overall यहाँ पर moon area काफी अच्छा है जो इनको traveling करवाएगा और साथी साथ venus area भी यहाँ पर काफी strong है जो हर तरह की एक तरह से luxury life में व्यक्ति को देता है तो venus काफी अच्छा है इनके हाथ में और साथी साथ यहाँ पर कुछ ऐसी worry lines हैं जो इनको थोड़ी चिंताएं और मांसिक परिशानियां दे सकती हैं लेकिन कोई भी major issue इनकी वजह से नहीं होने वाला क्योंकि कोई भी इनमें से रेखा इनकी life line को disturb नहीं कर रही तो यह कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश रहती है कि सारे स्वालों के जवाब एकी वीडियो के तुरू दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई स्वाल या चिन रहा जाता है तो इनसे request है कि अगर इनका कोई question pending है तो मुझे whatsapp पे message करें ताकि मैं दुबारा से इनके हाथ को चेक करके इनके स्वालों के जवाब timely मैंदर पर ने दे सकूँ अमिद करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो उसे like करें शेयर करें और साथ ही साथ मेरा channel भी subscribe करें मेरा वीडियो watch करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद